नमस्कार साथियों, मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का agriculture GK के इस ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत करता हूं। Rajasthan public service commission RPSC की तरफ से एग्रीकल्चर की बम्पर वैकेंसीज आ चुकी हैं, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों को इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन बताऊंगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात और बता दूं, इन वैकेंसीज में ऑल इंडिया वाले अप्लाई कर सकते हैं। आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर बात की जाए यहाँ पे वैकेंसीज के बारे में, तो आपका जो पहली पोस्ट है वो है असिस्टेंट agriculture officer की। असिस्टेंट agriculture officer की अगर बात की जाए तो यहाँ पे टोटल जो है 115 वैकेंसियाँ जो है वो एनएसए के लिए हैं, और आपका जो है जो आपका एसए है उसमें 10 वैकेंसियाँ हैं, यानी कि आपका जो है अनुसूचित जाति वाले क्षेत्र में 10 वैकेंसियाँ हैं, और जो आपका अनुसूचित जाति के अलावा के क्षेत्र है वहाँ पे आपका 115 वैकेंसियाँ हैं। तो कुल आपकी जो है 125 वैकेंसियाँ असिस्टेंट agriculture officer के लिए आई हुई हैं। नेक्स्ट आपका आता है स्टैटिकल ऑफिसर, यहाँ पे आपकी 18 पोस्ट हैं इसके लिए। नेक्स्ट आपका है एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर एग्रोनॉमी, यहाँ पे आपकी 5 वैकेंसीज हैं। Agriculture research officer agriculture botany में 2 वैकेंसीज हैं। Agriculture research officer plant pathology में 2 पोस्ट हैं। Agriculture रिसर्च ऑफिसर एंटोमोलॉजी में 5 पोस्ट हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे आपका आता है agriculture research officer agriculture chemistry, यहाँ पे 9 पोस्ट रहेंगी इसकी। एग्रीकल्चर रिसर्च ऑफिसर हॉर्टिकल्चर में 2 पोस्ट हैं। Agriculture assistant agriculture research officer agronomy में आपकी 11 पोस्ट हैं। Assistant agriculture research officer botany में 5 पोस्ट हैं। Assistant agriculture research officer plant pathology में आपकी 5 पोस्ट रहने वाली हैं। टोटल पोस्ट मैं आपको बता रहा हूं, बाकी कैटेगरी वाइज पोस्ट आपको इस नोटिफिकेशन में मिल जाएंगी। नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, या आपको हमारे agriculture GK जो वेबसाइट है वहाँ मिल जाएगी, हमारे ऐप पर मिल जाएगी, या आप जो है RPSC की वेबसाइट पर जाके इसकी नोटिफिकेशन चेक कर सकते हैं। Assistant agriculture research officer entomology में 12 पोस्ट हैं। Assistant agriculture research officer agriculture chemistry में आपकी 40 पोस्ट हैं। तो ओवरऑल काफ़ी अच्छी वैकेंसीज यहाँ पे देखने को मिली हैं, काफ़ी बढ़िया वैकेंसीज आई हुई हैं। अगर बात की जाए वैकेंसीज में जो एलिजिबिलिटी है उसके बारे में, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ, आप जो है मल्टीपल पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। आप एक से अधिक पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं, लेकिन आपको पृथक पृथक आवेदन करना पड़ेगा सभी के लिए। तो ये बात हो गई। दूसरी बात क्या है कि इसमें ऑल इंडिया वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप किसी अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो भी इसमें फॉर्म भर पाएंगे। जो अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थी हैं वो अनुसूचित क्षेत्र में ही कार्य सेवा करना चाहते हैं तो आवश्यक रूप से अनुसूचित क्षेत्र को प्राथमिकता देवें। जो अनुसूचित क्षेत्र के अभ्यर्थी हैं वो आपका नॉन अनुसूचित क्षेत्र वाले जोन में भी अप्लाई कर सकते हैं।
लेकिन अगर वो केवल अपने क्षेत्र में चाहते हैं जॉब करना तो आपका उसमें ही अप्लाई करें। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे आपका देख लेते हैं जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है उसको लेकर के क्या इन्फॉर्मेशन यहाँ पर अवेलेबल है। असिस्टेंट agriculture officer की अगर बात की जाए तो बीएससी agriculture, बीएससी हॉर्टिकल्चर वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका जो नंबर थर्ड की पोस्ट है वहाँ पे आपका जो स्टैटिक्स ऑफिसर वाली पोस्ट है, इसमें post graduate degree in math with statistics, MSc agriculture statistics, MSc statistics वाले अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट आपका जो पोस्ट एग्रोनॉमी वाली है उसमें एमएससी एग्रोनॉमी, बॉटनी वाले में MSc agriculture botany, MSc agriculture botany, genetics plant breeding वाले अप्लाई कर सकते हैं। जो आपकी पोस्ट पैथोलॉजी है उसमें प्लांट पैथोलॉजी वाले अप्लाई कर पाएंगे। ऐसे ही आपका जो पोस्टें जो है सब्जेक्ट वाइज है उसमें सब्जेक्ट वाइज क्वालिफिकेशन भी है। जैसे कोई पोस्ट आपकी केमिस्ट्री वाली है तो उसमें जो सॉइल साइंस वाले हैं, एग्रीकल्चर केमिस्ट्री वाले हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें आपका ये पोस्ट वाइज सब कुछ रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी क्वालिफिकेशन दी हुई है। जो जितनी भी पोस्टें आपकी जो है नंबर तीन से नंबर चौदह तक हैं, इनमें आपका जो है पोस्ट वाइज क्वालिफिकेशन है। जो पोस्ट आपकी एग्रोनॉमी की है वहाँ पे एमएससी एग्रोनॉमी, जहाँ पे आपका एग्रीकल्चर केमिस्ट्री की पोस्ट है वहाँ पे सॉइल साइंस वाले, एग्रीकल्चर केमिस्ट्री वाले, जहाँ पे पोस्ट आपका जो है एंटोमोलॉजी वाली है वहाँ पे एंटोमोलॉजी वाले, एमएससी जूलॉजी वाले, और जहाँ पे आपका पोस्ट प्लांट पैथोलॉजी वाली है वहाँ पे पैथोलॉजी वाले या आपका MSc botany with specialisation in plant pathology वाले अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपका सारी क्वालिफिकेशन यहाँ पे दी हुई है। साथ साथ में आपको अप्लाई करने के लिए हिंदी नॉलेज भी आनी चाहिए। आपको हिंदी जो लैंग्वेज है वो आपको लिखना आना चाहिए, देवनागरी लिपि और जो राजस्थानी कल्चर है वो आपको आना चाहिए, तभी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बल्कि ऑल इंडिया वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी की अगर बात की जाए तो जो आपका पद क्रम एक दो है इसमें आपका पे लेवल मैट्रिक्स जो आपका लेवल इलेवन रहेगा उसके अकॉर्डिंग सैलरी मिलेगी। मान के चलिए आपको छप्पन हज़ार रुपये इसके आसपास सैलरी मिलने वाली है यहाँ पे। फिर आपका जो और पोस्ट है उसमें आपका लेवल ट्वेल्व, लेवल फोर्टीन है और आपका लेवल ट्वेल्व है, यानी कि आपका छप्पन हज़ार से छियासी हज़ार रुपये के आसपास सैलरी आपकी रहेगी। मोटा मोटा मैं आपको बता रहा हूँ। आयु सीमा की अगर बात की जाए तो जो आपकी पोस्ट एक और दो की है और दस और चौदह नंबर की है उनमें आपका अट्ठारह वर्ष और चालीस वर्ष रहेगी। जो आपका तीन से नौ वाली पोस्ट है इनमें आपका बीस से चालीस वर्ष रहेगी। कैटेगरी वालों को छूट मिलेगी। राजस्थान जाति के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, ईडब्ल्यूएस वालों को छूट मिलेगी पाँच साल की जो पुरुष हैं।
इसके अलावा जो आपका राजस्थान जाति के, राजस्थान के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, ईडब्ल्यूएस की जो महिलाएं हैं उनको छूट मिलेगी दस साल की। सामान्य वर्ग की जो महिलाएं हैं उनको छूट मिलेगी आपका पाँच साल की। इसके अलावा जो तलाकशुदा विधवा या महिलाएं वगैरह हैं उनको कोई यहाँ पे अपर एज लिमिट नहीं रहेगी उनके लिए। तो ये आपका एज को लेकर के हो गया, जो छूट वगैरह है उसके बारे में हो गई इन्फॉर्मेशन। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, आगे आपका क्या इसमें इंपॉर्टेंट है उसको देख लेते हैं। आगे आपका यहाँ पे दिया हुआ है चयन प्रक्रिया के बारे में। तो चयन जो आपका होगा यहाँ पे, चयन किस बेसिस पे होगा, यहाँ पे आपका लिखित परीक्षा होगी और लिखित परीक्षा के बेसिस पे आपकी बनेगी मेरिट और आपका सिलेक्शन यहाँ पे होगा। तो लिखित परीक्षा की अगर बात की जाए कि जो परीक्षा होगी उसमें क्या रहेगा सिस्टम, तो परीक्षा का जो पाठ्यक्रम है वो आपका RPSC की वेबसाइट पर अवेलेबल रहेगा, जाकर के आप चेक कर सकते हैं। पोस्ट वाइज आपका क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे सिलेबस रहेगा। ऑफलाइन और ऑनलाइन आपका पेपर होगा, ऑब्जेक्टिव पेपर रहेगा। अगर बात की जाए इंपॉर्टेंट डेट्स की तो आप जो है 21 अक्टूबर से 19 नवंबर तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपको ये वेबसाइट दी हुई है, इस वेबसाइट पर जाना पड़ेगा। इस RPSC की इस वेबसाइट पर जाकर के आप आवेदन वगैरह कर सकते हैं। ये वेबसाइट दी हुई है, इन वेबसाइट पर जाकर के आप आवेदन कर सकते हैं। आपको यहाँ पे पहले करना रहेगा ओटीआर, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना रहेगा। ओटीआर करने के बाद ही आप जो है यहाँ पे इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो पहले आपको करना रहेगा ओटीआर। अगर आपका ओटीआर हो चुका है तो आपको दोबारा ओटीआर करने की नीड नहीं पड़ेगी। अगर आपका ओटीआर नहीं हुआ है तो आपको ओटीआर करने की नीड पड़ेगी। वन टाइम रजिस्ट्रेशन बोलते हैं इसको। पहले ये करना पड़ेगा आपको, बाद में यहाँ पे फॉर्म फिल करना पड़ेगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे अगर बात की जाए एप्लीकेशन फीस वगैरह की, एप्लीकेशन फीस यहाँ पे क्या रहेगी, देखिए अगर आपको अपने फॉर्म में करेक्शन करना है तो पाँच सौ रुपये इसके लिए पड़ेगा शुल्क आपको करेक्शन के लिए। बाकी एप्लीकेशन फीस की अगर बात की जाए तो एप्लीकेशन फीस सामान्य आरक्षित पिछड़ा वर्ग क्रीमी लेयर, अति पिछड़ा वर्ग क्रीमी लेयर के अभ्यर्थी के लिए रहेगी आपकी छः सौ रुपये। जो आपके जनरल वाले हैं, अदर स्टेट वाले हैं, इनके लिए रहेगी आपकी छः सौ रुपये एप्लीकेशन फीस। जो आपका एस सी एस टी है, पिछड़ा वर्ग नॉन क्रीमी लेयर है, अति पिछड़ा वर्ग है, ईडब्ल्यूएस वाले हैं, सहरिया वाले हैं, इनके लिए रहेगी आपकी चार सौ रुपये। दिव्यांगजन के लिए रहेगी आपकी चार सौ रुपये एप्लीकेशन फीस। तो अदर स्टेट वाले भी जो है आपका जनरल में काउंट होंगे तो उनके लिए रहेगी आपकी छः सौ रुपये एप्लीकेशन फीस यहाँ पे। नेक्स्ट आपका आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं एग्जाम पैटर्न की कि पेपर का पैटर्न क्या रहेगा आपका। तो जो आपका पेपर होगा इसमें पेपर में आपके दो पार्ट होंगे। पार्ट ए में आपका जनरल नॉलेज ऑफ राजस्थान चालीस क्वेश्चन चालीस नंबर के आएंगे।
पार्ट बी में आपका जो है जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे उस पोस्ट के अकॉर्डिंग आपका पेपर बनेगा। जैसे मान लो आप अप्लाई करते हो असिस्टेंट agriculture officer के लिए, तो वहाँ पे आपका जो है जो जो पेपर आपका agriculture वाला है पूरा जो आप बीएससी में पढ़ते हैं agriculture, उसके भी यहाँ पे जो है क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। सिलेबस आपको RPSC की वेबसाइट पे मिल जाएगा। सिलेबस पे मैं आपको अलग से एक वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। तो यहाँ पे आपका पोस्ट वाइज जैसे आपका जो स्टैटिकल ऑफिसर है इसका सिलेबस अलग रहेगा, जो आपकी agriculture रिसर्च ऑफिसर है इसका सिलेबस अलग रहेगा। तो आपका पोस्ट वाइज सिलेबस जो है वेरी करेगा जो है कंसर्न सब्जेक्ट का। 110 क्वेश्चन आएंगे इसके, 110 नंबर के रहेंगे। कुल आपके जो है पेपर में 150 क्वेश्चन होंगे, 150 नंबर के होंगे। ढाई घंटे में आपको ये करना रहेगा। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे, पेपर आपका बाइलिंगुअल होगा। इसके अलावा आपका वन थर्ड की निगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे रहेगी पेपर में। सिलेबस वेबसाइट पर अवेलेबल है, सिलेबस मैं आपको उस पर एक अलग से वीडियो वगैरह प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी और इन्फॉर्मेशन इसमें जो इम्पोर्टेंट थी वो मैंने आपको बता दिया है। चलिए, तो ये आपकी हो गई कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस जॉब को लेकर के। अगर आपको किसी प्रकार की क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको इस एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करनी है तो आप मुझे व्हाट्सएप करिएगा। अगर आप लोग इंटरेस्ट दिखाएंगे तो इसके लिए कोचिंग भी आपको अफोर्डेबल प्राइस पे प्रोवाइड कर दी जाएगी। इसी तरह की agriculture जॉब की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you so much.